सोम्या के मन्नत हुई पूरी प्रीतों की कहानी रह गई अधूरी सास बहु का मिलन हर्मन की जूटी कसम प्रीतों अपने बेटे हर्मन की जुदाई और अपने पती हरक सिंकी बेवाई का सत्मा झेल रही हैं और पिछले कई दिनों से हैं लापता और इसी लिए सोम्या अपनी सासुमा की सलामति के लिए आज इस मंदिर में करा रही हैं करीबों के लिए भंडारा जैसे आप लोगों को पता ही होगा कि प्रीतों गायब हो चुकी थी घर से और उसे निकाल दिया था और हमारे घर भी मदद के लिए आई थी बट मैंने मना कर दिया हल्प करने से और उसके बाद से वो गायब थी पता नहीं था कहा है तो सौम्या ने प्रीतों के लिए Sm誇ल punya में मत मांगी कि वो मिल जाय तो वह भंडारा करेंगी तो भंडारा कर रही थी और भंडारे का प्रशाड जब मंदिर ही तो वहीं पर से प्रीतों उसे मिल जाथी है सौमया सबको खाना खिला रही है और इसी लाइन में बैठी मिल जाती है इन्हें प्रीतो भी सौमया के हाथों से खाने लेकर जैसे ही प्रीतो ने अपने कदम बढ़ाएं सौमया के कान खड़े हो गए अगर आप सौमया के लिए पूछेंगे तो अपकोस उसके लिए शौकिंग होगा यह बट पॉसुर्भी इस लाइक की वो कन्फ्यूज है अभी कि यह नाटक है नाटकी है उसकी या फिर सच में प्रीतो इस बार सच कह रही है बट इस बात के लिए सौमया ने उस औरत का पीछा किया जिस पर उन्हें अभी भी शुक हुआ है और ज़रा देखिए सौमया के यह शक सच साबित भी हुआ लगता है उपर वाले ने सौमया की पुकार सुन ही ली लेकिन ये क्या प्रीतो तो बदहवास है और किसी को नहीं पहचान रही और दोर हर्मन को भी फिर से लग रहा है कि उसकी माप्रीतो फिर से कोई नाटक कर रही है सौम्या ने हर्मन से ये कहा अगर आप प्रीतों से नफरत करते हैं तो उनके सर पर हाथ रखकर कसम खाईए लेकिन हर्मन ने जूटी कसम खाने से इंकार कर दिया और अपना हाथ प्रीतों के सर से वापस ले लिया सौम्या आप कसम खाने के लिए उसे कहती है सही कहा प्रीतो कैसी भी हो लेकिन हर्मन की मा भी तो है खेर खुशी की बात यह है कि प्रीतो मिल गई है और अब सास और बहु के दिलों का मिलन बाकी रह गया है ऐसा कुछ ट्राक आने वाला है जिसमें सौम्य और प्रीतो जो है वो अब साथ में मिलकर काम करती है तो चलिए अब ये देखना होगा दिल्चस्प जब ये सास भो की जोड़ी मोहिनी और हरक सींग की अकल ठिकाने लगाती है महिश्या दो मुंबई आज तक मुंबई आज तक